से आप सब आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 6 samajik evam rajnitik jeevan का चैप्टर नंबर 6 और चैप्टर का नेम आप देखो गांव का प्रशासन। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने वाले हैं। एंड अगर आपने चैप्टर पढ़ लिया है तो आपको काफ़ी ईजी होने वाले हैं ये question answer, ठीक है, समझने के लिए। और अगर आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तो मैं काफ़ी हद तक और आपको यहाँ पर क्वेश्चन आंसर्स को समझा दूंगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आप अपनी कॉपी और पेन उठाओ और चलो मेरे साथ क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने। तो class 6 देखो, यहाँ पर आपके सबसे पहला प्रश्न आता है प्रश्न अभ्यास पाठ्य पुस्तक से के अंतर्गत प्रश्न 1 है, पुलिस का क्या काम होता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर पूछा गया है कि पुलिस का क्या काम होता है, तो आप सब जानते हैं वो क्या करते हैं। तो देखो हम यहाँ पर उत्तर में किस तरह से लिखेंगे। ठीक है, तो देखो पुलिस का उत्तरदायित्व यह है कि वह अपने क्षेत्र में हुई चोरी, दुर्घटना, मारपीट और झगड़े आदि की शिकायत लिखे तथा लोगों से घटना के विषय में पूछताछ करे, जांच पड़ताल करे और मामलों पर कार्रवाई करे। ठीक है, यानी कि कहीं पर भी कुछ भी चीज़ अगर आपके इलाके में होती है, ठीक है, दुर्घटना होती है, मारपीट होती है, चोरी डकैती, कुछ भी चीज़ अगर होती है तो पुलिस क्या करती है, उस इलाके में पहुंचकर वहां पर पूछताछ करती है लोगों से, वहां पर की जांच पड़ताल करती है। ठीक है, और फिर जो मामले निकलते हैं उन पर वो कार्रवाई करती है कि आगे क्या करना चाहिए। ठीक है, फिर देखो प्रश्न दो है यहाँ पर आपके पास, पटवारी के कोई दो काम आपको बताने हैं। ठीक है, तो देखो आप किस तरह से लिखोगे, पटवारी के क्या कार्य होते हैं। पहला आप लिखोगे देखो जमीन को नापना और जमीन का रिकॉर्ड रखना। ठीक है, जो पटवारी होता है उसके पास अपने इलाके का जितनी भी जमीन है उस सब के उसके पास रिकॉर्ड होते हैं। ठीक है, और दूसरा क्या है यहाँ पर, किसानों से भूमि कर इकट्ठा करता है। ठीक है, वो क्या करता है, किसानों से लैंड टैक्स, ठीक है, जमीन पर जो टैक्स लगता है कर, उसको इकट्ठा करता है और सरकार को अपने क्षेत्र में उगने वाली फसलों के बारे में जानकारी उपलब्ध कराता है। तो ये सब काम किसका होता है, पटवारी का। आगे देखो थर्ड प्रश्न है आपके पास, देखो तहसीलदार का क्या काम होता है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर आपको अलग-अलग के काम दिए, ठीक है, पटवारी का काम आपको दिया है, तहसीलदार का काम आपको दिया है, तो इनको आप अच्छी तरह से याद रखेंगे किसका काम क्या होता है। ठीक है, तहसीलदार का क्या काम होता है, तहसीलदार जमीन से संबंधित विवादों को सुनता है। ठीक है, यानी कि जो जमीन पर कोई कहता है हमारी जमीन है, ठीक है, तो उस पर मतलब किसका हक है, किसका अधिकार है, इन सब चीज़ों को सुनता है। ठीक है, और बताता है कि क्या सच है और क्या गलत है। ठीक है, तो उसके बाद सेकंड पॉइंट देखो, तहसीलदार पटवारी के काम का निरीक्षण करता है। ठीक है, और तहसीलदार क्या होता है, जो पटवारी किस तरह से कार्य कर रहा है, कार्य कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये सब चीज़ तहसीलदार देखता है। ठीक है, और यह सुनिश्चित करता है कि रिकॉर्ड सही ढंग से रखे जाएं। ठीक है, आगे आप देखो, तहसीलदार यह सुनिश्चित करता है कि किसानों को अपने रिकॉर्ड की नकल आसानी से मिल जाए। और तहसीलदार क्या करता है, विद्यार्थियों को जाति प्रमाण पत्र आदि प्रदान भी करता है। ठीक है, ये सब चीज़ें। उसके बाद देखो चौथा प्रश्न आपके पास क्या है, एक, एक बिटिया की चाह कविता में किस मुद्दे को उठाने की कोशिश की गई है। ठीक है, तो ये एक कविता है, ठीक है, एक बिटिया की चाह, ये आपको चैप्टर में मिलेगी। तो इस कविता में किस मुद्दे को उठाने की कोशिश की गई है और क्या आपको यह मुद्दा महत्वपूर्ण लगता है और क्यों। ठीक है, तो देखो इस कविता में इस मुद्दे को उठाने की कोशिश की गई है कि पत्नी और बेटी को भी अपने पति तथा पिता की संपत्ति में हिस्सा मिलना चाहिए। ठीक है, पहले के टाइम पे क्या होता था कि जो पिता का हिस्सा होता था वो सिर्फ बेटे को मिल जाता, ठीक है, यानी कि बेटे लड़के इन सबको मिलता था। लेकिन यहाँ पर इस कविता में क्या लिखा गया है कि वो सब पत-, मतलब जो पिता का हिस्सा है वो पत्नी और बेटियों को भी मिलना चाहिए, ठीक है। अर्थात स्त्री को भी संपत्ति में पुरुषों के बराबर अधिकार मिलना चाहिए। यह एक महत्वपूर्ण मुद्दा है क्योंकि यह समानता के आधार से जुड़ा हुआ है, ठीक है। क्योंकि हम अगर समानता का जो अधिकार है अगर ये सही में है तो सबके साथ बराबर न्याय होना चाहिए, ठीक है। भारतीय संविधान में किसी भी आधार पर भेदभाव प्रतिबंधित है और देखो लेकिन यह लिंग के आधार पर भेदभाव है, ठीक है। उसके बाद देखो अगला प्रश्न आपके पास प्रश्न पाँच, पिछले पाठ में आपने पंचायत के बारे में पढ़ा, ठीक है। पंचायत और पटवारी का काम एक दूसरे से कैसे जुड़ा हुआ है आपको बताना है। तो देखो पंचायत गांव के विकास के लिए योजनाएं बनाती है तथा उन्हें लागू करती है। पंचायत क्या करती है, गांव में कोई भी चीज़ अगर नहीं हो रही है तो उसके लिए वो क्या करेंगी, योजनाएं बनाएंगी, ठीक है, कि इसको इस तरह से करना चाहिए और उसको लागू करती है। पटवारी क्या करता है, गाँव के किसानों के खेतों की जानकारी रखता है, जो कि हमने ऊपर अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, ठीक है। पंचायत गांव की समस्याओं को दूर करने का कार्य करती है और ये समस्याएं किसानों के खेतों से भी जुड़ी हुई हो सकती है और इस प्रकार पंचायत और पटवारी दोनों एक स्तर पर रहकर काम करते हैं, ठीक है। तो अब आपको समझ में आया होगा पंचायत और पटवारी का कार्य। अब उसके बाद देखो छठा है यहाँ पर, छठा क्वेश्चन, किसी पुलिस थाने जाइए और पता कीजिए कि यातायात नियंत्रण, अपराध रोकने और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस क्या करती है, ठीक है। आपको आपके आसपास में कोई जो थाना होगा, ठीक है, वहाँ पर आपको जाना है और वहाँ पर उनसे पूछना है आपको कि यातायात नियंत्रण, अपराध रोकने और कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए पुलिस वाले क्या करते हैं, ठीक है। और खासकर त्यौहार या सार्वजनिक समारोह के दौरान आपने देखा होगा जब कुछ त्यौहार होते हैं या फिर कोई यहाँ पर फंक्शन टाइप का कुछ भी हो रहा होता है, ठीक है, सामाजिक, तो वहाँ पर क्या करते हैं, पुलिस वाले खड़े हो जाते हैं ताकि कोई भी अगर वहाँ पर गड़बड़ हो तो वो उसको संभाल सकें, ठीक है। तो इसका उत्तर देखो आप, यातायात नियंत्रण, ठीक है, तो अपराध रोकने और कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए पुलिस अनेक प्रकार के काम करती है। जैसे कि देखो पुलिस थाने में अपराधियों के फोटो के साथ रिकॉर्ड रखती है, ठीक है। जितने भी अपराधी होते हैं पुलिस क्या करती है, उनके फोटो के साथ उनका रिकॉर्ड, इन्होंने क्या क्या किया सब कुछ रखती है, ठीक है। दिन रात गश्त लगाती है, ठीक है, पेट्रोलिंग करती है। आपने देखा होगा आपके आसपास इलाके में भी रात को पुलिस वाले घूमते रहते हैं और दिन में भी, ठीक है। यातायात नियंत्रण के लिए चौराहों पर यातायात पुलिस तैनात रहती है, ठीक है। ट्रैफिक पुलिस आपको पता है वहाँ पर खड़ी रहती है, ठीक है। आगे जगह जगह पर यातायात पुलिस वाहनों की गति की जांच करती रहती है, ठीक है। जगह जगह पर आपने देखा होगा जो ट्रैफिक पुलिस होती है वो वाहन कितनी तेजी से चल रहे हैं उसकी भी वो जांच करते रहते हैं और वाहन चालकों को सड़क यातायात के नियमों की जानकारी देने के लिए सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाती है। सार्वजनिक समारोह के अवसर पर पुलिस जवानों की संख्या बढ़ा दी जाती है, साथ ही पुलिस विशेष निगरानी भी करती है, ठीक है। कहीं पर कोई अगर कोई समारोह हो रहा है, ठीक है, सामाजिक समारोह हो रहा है, तो वहाँ पर क्या करते हैं, पुलिस वाले आकर वहाँ पर घूमने लगते हैं, ठीक है। यानी कि अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है वहाँ पर तो उसको वो देख सकें अच्छे से, ठीक है। आगे देखो प्रश्न सात है यहाँ पर, एक जिले के में सभी पुलिस थानों का मुखिया कौन होता है, इसको आपको पता करना है, ठीक है। तो एक जिले में सभी पुलिस थानों का मुखिया उपायुक्त होता है, ठीक है। अब देखो अगला प्रश्न है आपके पास, आठवां प्रश्न है, चर्चा कीजिए कि नए कानून के तहत महिलाओं को किस तरह फायदा होगा। ठीक है, तो नया कानून जो बना है, अब देखो नए कानून हिंद हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 2005 के अनुसार बेटों, बेटियों और उनकी मां को जमीन में बराबर हिस्सा मिलेगा। ठीक है, और यह कानून सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लागू है। इस कानूनों इस कानून से देखो बड़ी संख्या में औरतों को फायदा होगा। पति या पिता, ठीक है, की मृत्यु होने पर वे अपना जीवन निश्चितता से जी सकेंगे। उसके बाद देखो नवा प्रश्न है आपके पास, आपके पड़ोस में क्या कोई ऐसी औरत है जिसके नाम जमीन जायदाद हो, और यदि हाँ तो उसे यह संपत्ति कैसे प्राप्त हुई? तो ये आपको स्वयं करना होगा। ठीक है, आपके आसपास अगर कोई ऐसा है तो ठीक है आप लिखें, और अगर नहीं है तो आप सीधा इसमें ना भी लिख सकते हैं, और अगर है तो आपको हाँ लिखना है, और उसके साथ ये भी आपको बताना है कि उसे यह संपत्ति किस तरह से प्राप्त हुई थी। ठीक है, तो class 6 यहाँ पर आपके इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो जाते हैं। एंड आप class 6 अदर सब्जेक्ट के question answer videos modern master ji के चैनल पर देख सकते हैं, मैंने सभी पे वीडियो बना रखी है। आप सिंपली class 6 चैप्टर का नेम लिख के बाय modern Masterji करके सर्च करें, आपको वीडियोस मिल जाएंगी। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और modern Masterji का नाम भी रोशन करें।